दोस्तों आज हम सीखने वाले हैं किसी भी Samsung फ़ोन को अपडेट कैसे करते हैं। अगर आपके पास किसी भी तरह का कोई भी Samsung का फ़ोन है, कोई भी मॉडल हो, अगर उसके अंदर सॉफ्टवेयर अपडेट आया है तो आप उसे अपडेट कर सकते हैं। अपडेट आया है या नहीं पता कैसे करेंगे, अपडेट को डाउनलोड और इंस्टॉल कैसे करेंगे, सारी जानकारी इस वीडियो में आपको मिल जाएगी। अगर आपके फ़ोन में कोई भी अपडेट आता है, सिस्टम अपडेट, सॉफ्टवेयर अपडेट या कह लो अपडेट, ये तीनों एक ही चीज़ है। मोबाइल को अपडेट करने के बाद आपके मोबाइल की जो स्पीड है पहले से बढ़ जाएगी। मोबाइल में अगर कोई बग है तो वो दोस्तों पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा और कुछ नए फीचर्स भी आपको देखने के लिए मिल सकते हैं। तो अगर किसी भी Samsung के फ़ोन में कोई न्यू अपडेट आता है तो नोटिफिकेशन पैनल में आपको इस तरह से एक नोटिफिकेशन दिखाई देगा, अपडेट your phone. आप देख सकते हैं, इस पर क्लिक करके आप अपने मोबाइल में अपडेट को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन दिखाई नहीं दे रहा है तो आपको मोबाइल की सेटिंग्स में आना है। सेटिंग में सबसे ऊपर में आपको एक नोटिफिकेशन दिखाई देगा, a software update is available. यहाँ से भी आप अपने मोबाइल को अपडेट कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर भी नोटिफिकेशन दिखाई नहीं दे रहा है तो आपको यहाँ पर सबसे नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी, सॉफ्टवेयर अपडेट, और यहाँ पर आपको एक रेड कलर का डॉट भी दिखाई देगा, यानी कि मोबाइल में अपडेट आया हुआ है। आपको यहाँ पर सॉफ्टवेयर अपडेट पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड एंड इंस्टॉल, आपको इस पर क्लिक करना है। आपको यहाँ पर दोस्तों अपडेट से रिलेटेड कुछ इंफॉर्मेशन देखने के लिए मिल जाएगी। कितने एमबी का अपडेट है वो यहाँ पर आपको दिखाई देगा। अपडेट में क्या-क्या चीजें आपको मिलने वाली है वो सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। मोबाइल को अपडेट करने से पहले कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है। आपके मोबाइल में कम से कम 30 से 40% चार्जिंग होना चाहिए तो ही आप मोबाइल को अपडेट करना। अपडेट दोस्तों अगर ज़्यादा एमबी का है, मान लीजिए वन जीबी का है, टू जीबी का है, तो मोबाइल को अपडेट करने में काफ़ी समय लग जाता है, 15 से 20 मिनट लग जाते हैं। तो जो भी प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा स्किप कर करके दिखाऊंगा, तो जो स्टेप मैं फॉलो करूंगा उन्हीं स्टेप को आपको फॉलो करना है, तो आपके मोबाइल में भी दोस्तों सॉफ्टवेयर अपडेट डाउनलोड हो जाएगा और इंस्टॉल भी हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे में डाउनलोड का बटन मिलेगा, आपको डाउनलोड पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे जो अपडेट है वो डाउनलोड हो रहा है, तो जो भी प्रोसेस हो रहा है उसे आपको पूरा कंप्लीट होने देना है। तो यहाँ पर हम इसे डाउनलोड होने देते हैं। अपडेट यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। अब दोस्तों हमें यहाँ पर इंस्टॉल now पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इंस्टॉल now पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपका मोबाइल फिर से स्विच ऑफ हो जाएगा और स्विच ऑफ होने के बाद इस तरह से आपको प्रोसेस दिखाई देगा। तो जो भी प्रोसेस यहाँ पर हो रहा है आपको उसे पूरा कंप्लीट होने देना है। सभी फाइल डाउनलोड हो गई है, अब मोबाइल ऑन हो रहा है। मोबाइल ऑन होने से पहले फिर से यहाँ पर कुछ फाइल डाउनलोड हो रही है, तो इसे पूरा कंप्लीट होने देना है, कोई भी बटन नहीं दबाना है। ये फाइल भी पूरी यहाँ पर 100% डाउनलोड हो गई है। फिर से मोबाइल स्विच ऑफ होगा, फिर स्विच ऑन होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मोबाइल ऑन हो गया है। अब आपको अपने मोबाइल का जो स्क्रीन लॉक है वो डाल देना है। मोबाइल यहाँ पर रिस्टार्ट हो रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं। मोबाइल को अपडेट करने के बाद आपको एक बात का ध्यान रखना है, कम से कम 15-20 मिनट तक अपने मोबाइल को यूज़ नहीं करना है, क्योंकि दोस्तों आप अपडेट करने के बाद फ़ौरन अपने मोबाइल को यूज़ करेंगे तो आपका मोबाइल हैंग होगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है। नोटिफिकेशन पैनल को आपको ओपन करना है, तो ऊपर में आप देखेंगे यहाँ पर कुछ सिस्टम फाइल यहाँ पर डाउनलोड हो रही है, तो इसे आपको पूरा कंप्लीट होने देना है। आप देख सकते हैं पूरी तरह से हमारा मोबाइल अपडेट हो गया है, सभी फाइल डाउनलोड हो गई है। इस तरह से दोस्तों आप Samsung के किसी भी फ़ोन को अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं सॉफ्टवेयर अपडेट यहाँ पर हो गया है। वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट ज़रूर करना।